खबर महाराष्ट्र से है, जहां पर माझी लाडकी बहीण योजना के तीसरे चरण का कार्यक्रम रायगढ़ जिले में संचालित किया गया है। वहीं इस समारोह का आयोजन मानगांव तालुका के मानगांव दिघी राष्ट्रीय राजमार्ग पर धनसे मैदान में किया गया। इस मैदान में करीब पचास हजार नागरिकों के बैठने की व्यवस्था की गई थी। इस दौरान महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री अजित पवार और सांसद सुनील तटकरे और पालक मंत्री उदय सामंत, मंत्री अदिति तटकरे, विधायक भरत गोगावले सहित कई लोग मौजूद रहे। आपको जानकारी दे दें कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने दिवाली से पहले इस कार्यक्रम के जरिए बहनों को तोहफा दिया है और इस आयोजन के लिए लगभग 10 एकड़ जमीन जो है वो तैयार की गई थी। इसके साथ ही इस क्षेत्र में वाहन पार्किंग, महिला बचत समूह, स्टॉल, वीआईपी रूम भी डिजाइन किया गया था।
ये मुख्यमंत्री मेरी लाडली बहन योजना ये बहुत सुपरहिट हो चुकी है, सुपरहिट हो चुकी है और इसीलिए चिंता में है विरोधक, उनके पैरों तले जमीन खिसक गई है और इसलिए दो करोड़ तीस लाख मेरी बहनों के खातों में सत्रह हजार करोड़ रुपए हमने डाला है।
झालेलं आहे, चला चला. सांगितलं त्यांनी, ज्यांना नाही त्यांना व्हेरिफिकेशन करून मिळणार आहे. Thank you.
हमने एडवांस में पैसा दिया है, अक्टूबर और नवंबर का एडवांस दिया है। ये देने वाली सरकार है, इसलिए ये योजना कभी बंद नहीं होगी। कोई भी लाख कोशिश करे, योजना शुरू रहेगी।
खबर महाराष्ट्र के परभणी से है, जहां बार-बार ज्ञापन देने के बावजूद भी किसानों की मांगे पूरी नहीं हो रही है, जिसके चलते किसान नेता इरशाद पाशा और पिंपरीकर पिछले छह दिनों से आसे गांव में अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे हुए हैं। आपको जानकारी दे दें कि जिंतूर तहसील के आसे गांव में किसान संघर्ष समिति दुधगांव राजस्व के तत्वावधान में किसानों की विभिन्न मांगों को लेकर पिंपरीकर का ये आंदोलन जारी है और अब उनकी तबीयत बिगड़ने लगी है, लेकिन जिला प्रशासन का कोई भी अधिकारी उनसे मिलने तक नहीं पहुंचा। इरशाद पाशा पिंपरीकर ने किसानों के लिए कई प्रमुख मांगे रखी हैं, जिनमें एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के मानदंडों के अनुसार किसानों को तुरंत राहत प्रदान करना, जटिल शर्तों को हटाकर 100% फसल बीमा देना, सोयाबीन के लिए सात हजार रुपए और कपास के लिए बारह हजार रुपए का न्यूनतम समर्थन मूल्य सुनिश्चित करना, 2021 और 23 की खरीफ फसल के सोयाबीन किसानों और रबी 2023 के चने और तूर के किसानों को फसल बीमा देना शामिल है। अब जबकि उनकी तबीयत बिगड़ रही है तो उन्होंने प्रशासन से अपील की है कि अधिकारी तुरंत जो है वो धरना स्थल पहुंचे और वहां पर पहुंचकर सकारात्मक चर्चा करे और जिलाधिकारी के अधिकार क्षेत्र में आने वाली मांगों को तुरंत पूरा करे।
छठवां दिन है। यहाँ पे हम लोग दुधगांव महसूल मंडल की ओर से एक तारीख को जो पानी गिरा था, उस पानी में किसानों का बहुत सा नुकसान हुआ था। उसमें नदी के किनारे पे जो खेती है वो पूरी बह के चली गई थी, उसमें आ, कुछ भी फसल रही नहीं थी। इसलिए हमने बार बार जिला प्रशासन, तालुका, तहसील कचेरी, जिला कचेरी पर पत, हमारे जो अध्यापन थे वो दिए हैं। अभी तक का हमारे अध्यापन पर तहसील और जिला कचेरी ने कोई एक्शन नहीं लिया है और ये छठवां दिन है। कल पाँचवें दिन मुझे मेरी तबीयत बिगड़ गई थी और वहाँ पे मुझे डॉक्टर के इससे सलाइन लगाया गया। आज आज भी आज भी मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है। छठवां दिन।